नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे एलटी कमीशन जो कि 2019 में करवाया गया था, उसका Gk Part 2 आपसे डिस्कस करेंगे। तो पार्ट वन में इसका बना चुका हूं, अगर किसी भी पर्सन ने वो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके भी उसको देख सकते हैं। तो कुल प्रश्न पूछे जाएंगे आज 20, तो वीडियो को ध्यान से देखें और स्किप ना करें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके आने वाले एग्जाम के लिए और इस वीडियो के जरिए आपकी रिवीजन भी हो रही है, तो वीडियो को ध्यान से देखें और स्किप ना करें। अगर किसी भी पर्सन को इसका ऑनलाइन टेस्ट देना होगा तो जैसे ही एलटी कमीशन के 50 क्वेश्चन पूरे होते हैं तो आपको उसका ऑनलाइन लिंक डिस्क्रिप्शन में दी जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करके भी इस वीडियो का ऑनलाइन टेस्ट देके अपना evaluation कर सकते हैं। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ और वीडियो को ध्यान से देखें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको ऐसे ही मिलती रहे। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूं कि अगर हम 10 क्वेश्चन डेली डालेंगे मॉर्निंग में एचपी जीके के, जैसे ही मेरा टारगेट है 300, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हो गए 300 एचपी जीके के। जैसे 300 क्वेश्चन कंप्लीट होंगे 9 अगस्त तक, तो 300 क्वेश्चन की आपको साथ में ऑनलाइन टेस्ट का लिंक और साथ में आपको मॉक टेस्ट भी दिया जाएगा। वहाँ से आपको पता चलेगा कि हमें, हमको इन, इसमें से कितने आते हैं। अगर आप ये वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट में बताइए कि अगर जितने ज़्यादा आपके कमेंट आएंगे तभी हम वीडियो बनाएंगे, अदरवाइज़ हम वीडियो नहीं बनाएंगे। तो हो सके तो जितने भी पर्सन ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ अपने सुझाव ज़रूर दीजिए, क्योंकि इस ऑनलाइन टेस्ट का आपका मेन मोटिव ये हो कि जब भी आपके कोई हिमाचल एग्ज़ाम होगा, चाहे नदियों से रिलेटेड हो, चाहे पुस्तकों से संबंधित क्वेश्चन हो, डेली आपको 10 क्वेश्चन करवाए जाएंगे और 10 क्वेश्चन के साथ आपको उसके बारे में एक्स्ट्रा भी बताया जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट में बताइए कि इस तरह की वीडियो भी आप लेके आएँ, तभी हम बनाएंगे। अगर जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे तभी बनाएंगे। तो ये रहा पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम विदेशी पर्यटक था? इसमें से आपको बताना कि इसमें से राइट आंसर क्या है। तो अपनी तैयारी चेक कीजिए, इस वीडियो के माध्यम से आपके ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखें। इस वीडियो के जरिए आपकी रिवीजन भी हो रही है, तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जी, जिसको आता है वो भी बता दें, जिसको नहीं आता है वो भी बताने की कृपा करें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा C option is right, Megasthenes. तो इसने और क्या किया था, इसने एक इंडिका पुस्तक, पुस्तक लिखी थी, इंडिका पुस्तक लिखी थी। तो इस बार आपका ये विदेशी पर्यटक पूछा है तो मेगास्थनीज से जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं इंडिका पुस्तक इसने लिखी थी, तो सी ऑप्शन is right. ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन वेदत्रयी का भाग नहीं था? तो इसमें से आपको बताना है कि कौन वेदत्रयी का भाग नहीं था। तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, ऑप्शन को ध्यान से देखें और जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन को ध्यान से देखें और जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा अथर्ववेद। अगर हम ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद में क्या है उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। जो सत्यमेव जयते है मुंडकोपनिषद, इसे ऋग्वेद से लिए गए हैं। अगर इसमें कितने श्लोक हैं तो एक हज़ार अट्ठाईस श्लोक हैं किसमें, ऋग्वेद में। तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। और ऋग्वेद की रचना कहाँ हुई थी, पंजाब के क्षेत्र में, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करें सामवेद, तो सामवेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। किसे कहा जाता है? भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। किसे? सामवेद को। इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ऐसे क्वेश्चन भी एग्जामिनर पूछ सकता है। अगर नेक्स्ट बात करें यजुर्वेद, तो ये गद्य और पद्य दोनों में रचित है, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, रजिया सुल्तान किस दिल्ली सुल्तान की पुत्री थी? तो क्वेश्चन को ध्यान से देखें, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके हमीरपुर बोर्ड की तरफ से। तो प्लीज़ जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं और वीडियो को पूरी देखें और ध्यान से देखें। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है और आपकी कितनी तैयारी है आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए। तो इस चैनल के माध्यम से आपके जो भी ओल्ड क्वेश्चन है वो करवाए जा रहे हैं और जैसे एक सप्ताह पूरा होता है तो आपको एचपी करंट अफेयर की पीडीएफ भी साथ में प्रोवाइड की जाती है और उसका लिंक भी आपको जैसे ही एक मंथ पूरा होगा तो आपको जुलाई मंथ के ऑनलाइन टेस्ट का लिंक भी दिया जाएगा ताकि आप अपना evaluation कर सकें। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा इल्तुतमिश। तो रजिया सुल्तान किस दिल्ली की शासक की पुत्री थी? तो इल्तुतमिश। अगर इल्तुतमिश के बारे में बात करें तो इसने कब से लेकर कब तक शासन किया था, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। कई बार एग्जामिनर आपका ये भी पूछ सकता है कि इल्तुतमिश ने कब से लेकर कब तक शासन किया था। तो इसने किया था बारह सौ दस से लेकर बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक इसने शासक अपना शासन किया था। और इसने जो अरबी सिक्के भी चलाए थे और इसने और क्या किया था, इक्ता प्रणाली भी शुरू इसने ही की थी। अगर नेक्स्ट बात करें बलबन के बारे में, तो बलबन ने कब से लेकर कब तक शासन किया था? तो बलबन ने बारह सौ सोलह से लेकर बारह सौ सतासठ तक अपना शासन किया था।
लौह एवं रक्त की नीति किसने अपनाई थी? तो ये अपनाई थी बलबन ने। अगर इसकी मृत्यु की बात करें तो कई बार एग्जाम में मृत्यु पूछ ली जाती है, तो बारह सौ सतासी ईस्वी में इसकी मृत्यु हुई थी। इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले उन्हें विस्तार से पढ़ें। मोहम्मद गोरी कौन था, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। मोहम्मद गोरी ने कब से लेकर कब तक शासन किया, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। और मोहम्मद गोरी ने उन्होंने दो युद्ध लड़े थे, कौन कौन से, उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। प्रथम युद्ध लड़ा था ग्यारह सौ इक्यानवे में कि किसके बीच, पृथ्वीराज और मोहम्मद गोरी के बीच में ये युद्ध लड़ा गया था, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। दूसरा युद्ध था ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान के बीच में युद्ध लड़ा था। तो मैंने इतने इफेक्ट बता दिए, तो वीडियो को ध्यान से देखें और पूरी देखें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, क्योंकि कोई भी पर्सन लाइक नहीं कर रहा है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मुगल शासक ने इबादत खाना नामक सभागृह बनाया था? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। किस मुगल शासक ने इबादत खाना नामक सभागृह बनाया था? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा अकबर। इसने इबादत खाना नामक सभागृह बनाया था। अगर अकबर के कई बार एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि अकबर का जन्म कब हुआ था, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। अकबर का जन्म हुआ था पंद्रह सौ बतालीस ईस्वी में। एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है। लास्ट ईयर आपका जो कमीशन हुआ था टीजीटी में, उसमें आपका बाबर का जन्म भी पूछा गया था कि बाबर का जन्म कब हुआ था। तो अगर अकबर के बारे में और बात करें तो इसने और क्या किया था, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। बाबर का जन्म कब हुआ था? तो बाबर का जन्म हुआ था चौदह सौ तिरासी ईस्वी में। और हुमायूं का जन्म कब हुआ था, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो इसका जन्म हुआ था पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। और इसकी मृत्यु कब हुई थी, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। इसकी मृत्यु सीढ़ियों से गिरने के कारण इसकी मृत्यु हुई थी। तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। औरंगजेब का जन्म कब हुआ था? इसका हुआ था सोलह सौ अठारह ईस्वी में। तो इसे भी आप याद रखें। ये रहा next question, rule of law निम्नलिखित में से किसकी विशेषता है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताना आपको। जो रूल ऑफ लॉ निम्नलिखित में से किसकी विशेषता है? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, ऑप्शन को ध्यान से देखें, क्वेश्चन को भी ध्यान से देखें और राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा ब्रिटेन। रूल ऑफ लॉ किसकी विशेषता है? ब्रिटेन की। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके पॉलिटिकल साइंस के, तो ध्यान से पढ़ें और आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए अच्छी तैयारी करें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में सामाजिक न्याय का उद्देश्य कहाँ पर दिया गया है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताना है।
सोच समझ के इसका राइट आंसर बताएं। भारतीय संविधान में सामाजिक न्याय का उद्देश्य कहाँ पर दिया गया है? अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सिक्सटीन, प्रस्तावना। तो डी ऑप्शन is right, प्रस्तावना में भारतीय संविधान में सामाजिक न्याय का उद्देश्य दिया गया है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके हमीरपुर बोर्ड की तरफ से, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहें और पूरी देखें। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी याचिका व्यक्तिगत स्वतंत्रता बचाव करती है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। कौन सी याचिका व्यक्तिगत स्वतंत्रता बचाव करती है? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं। तो ये करती है बंदी प्रत्यक्षीकरण, बी ऑप्शन is right. जैसे एलटी कमीशन 2019 के आपके 50 क्वेश्चन कंप्लीट होंगे तो इसका आपको ऑनलाइन टेस्ट दिया जाएगा और साथ में आपको मॉक टेस्ट भी दिया जाएगा, ताकि आप अपना evaluation कर सकें कि आपको इसमें से कितना आता है। और मैंने आपको बताया कि हम एक प्लान बना रहे हैं, अगर आप इसमें आपका सभी का सहयोग चाहिए कि अगर सभी ऑनलाइन आएंगे और सभी के मुझे मैसेज आएंगे कि हाँ सर आप बनाइए, और दस क्वेश्चन डेली डाले जाएंगे। मॉर्निंग में छः या साढ़े छः बजे इसकी क्लास होगी और जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो डाले जाएंगे। और इसका टारगेट रखा है मैंने नौ अगस्त तक, नौ अगस्त तक हम टारगेट बनाएंगे और इसमें तीन सौ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। जैसे तीन सौ क्वेश्चन कंप्लीट होंगे तो ऑनलाइन टेस्ट के तीन ऑनलाइन टेस्ट लिंक दी जाएगा और साथ में मॉक टेस्ट भी दी जाएंगे। तो बी ऑप्शन is right, बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो आप मुझे अपने सुझाव दीजिए कि हमें इस तरह की वीडियो भी चाहिए। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सदन में सदन का अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं है? तो इसमें से आपको बताना है कि जो सदस्य होता है सदन का वो इसमें से नहीं है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। देखते हैं सबसे पहले किसका राइट आंसर आता है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको ऐसे ही मिलती रहे। तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका होगा राज्यसभा सदन का सदस्य नहीं है। अगर लोकसभा की बात करें तो लोकसभा का गठन किस आर्टिकल के अंडर किया जाता है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। कई बार ये भी एग्जाम में पूछ ली जाता है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो इक्यासी आर्टिकल के तहत इसका गठन किया जाता है। विधानसभा की बात करें तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो विधानसभा एक सौ सत्तर आर्टिकल के तहत इसका गठन किया जाता है। विधान परिषद की बात करें तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। One sixty nine, one sixty nine के तहत इसका गठन किया जाता है। राज्यसभा की बात करें तो अस्सी आर्टिकल के तहत राज्यसभा का गठन किया जाता है। तो आप मुझे कमेंट में ये बताइए कि लोकसभा में कि सदस्य जो उनके लोकसभा के सदस्य की अधिकतम संख्या होती है वो कितनी होती है।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्र ग्रहण के दौरान निम्नलिखित में से कौन केंद्र में रहता है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, ऑप्शन को ध्यान से देखें और राइट आंसर आपको बताना है। चंद्र ग्रहण के दौरान निम्नलिखित में से कौन केंद्र में रहता है? तो ये रहता है पृथ्वी। अगर चंद्र ग्रहण के बारे में बात करेंगे तो चंद्र ग्रहण कब लगता है, कई बार आपको एग्जाम में ये भी पूछ ली जाए कि चंद्र ग्रहण कब लगता है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। जब पृथ्वी और चंद्रमा, जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आता है तब क्या होता है? चंद्र ग्रहण। अगर सूर्य ग्रहण की बात करें तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। इसका आप उल्टा कर सकते हैं, सूर्य जब चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच आ जाएं तब सूर्य ग्रहण होता है। जब जब चंद्रमा सूर्य जब चंद्रमा सूर्य एवं पृथ्वी के बीच आ जाएं तब क्या होता है? सूर्य ग्रहण। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, दो जल निकायों को जोड़ने वाली पतली पट्टी कहलाती है। तो इसमें से आपको बताना है कि जो दो जल निकायों को जोड़ने वाली पतली पट्टी क्या कहलाती है। तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका होगा डी, इस्तमस। दो जल निकायों को जोड़ने वाली पतली पट्टी क्या कहलाती है? इस्तमस। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके लिए वायुमंडलीय वाष्प पारदर्शी है? तो इसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन सी वायुमंडलीय वाष्प पारदर्शी है। तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। निम्नलिखित में से किसके लिए वायुमंडलीय वाष्प पारदर्शी है? तो इसका होगा ए, आगत और विकर्ण। तो वीडियो को पूरी देखें, इस वीडियो से आपका evaluation हो रहा है कि हमीरपुर बोर्ड किस तरह के क्वेश्चन पूछ, पूछ रहा है आपके टीजीटी कमीशन में। तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपका यहाँ से evaluation हो रहा है, रिवीजन भी हो रही है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, हैजा, अतिसार और पीलिया किस कारण फैलता है? तो रोग से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आपके साइंस के, उसे भी आप पढ़ लें, हर एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। हैजा, अतिसार और पीलिया किस कारण फैलता है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका होगा जल प्रदूषण, हैजा, अतिसार और पीलिया इसके कारण फैलता है। तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। आने वाले कमीशन के लिए आप रोग से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं आप पढ़ के जाइए, यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन जरूर बनेगा।
ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जाति समूह आर्य कहलाता है? तो ये जियोग्राफी आपकी स्टार्ट हो गई है, तो इसमें से आपको राइट आंसर बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा जाति समूह आर्य कहलाता है? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, राइट आंसर आपको बताना है। तो नोड्रिक जाति समूह आर्य कहलाता है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, नाथुला स्थित है। तो जितने भी आपके हिमाचल प्रदेश के दर्रे या सेंटर के हैं उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। नाथुला स्थित है, तो इसको होगा सी, सिक्किम। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉक्साइट किसका एक महत्वपूर्ण अयस्क है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। बॉक्साइट किसका एक महत्वपूर्ण अयस्क है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, जो भी आपको राइट आंसर लगता है वो बताएं। तो इसका होगा इनमें से कोई नहीं। अगर इसकी बात करें तो इसका है एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम इसका एक अयस्क है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, उपग्रह संचार में कौन से विद्युत चुंबकीय विकिरण प्रयुक्त होते हैं? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो इसका होगा बी, माइक्रोवेव। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, अवधीर्त एवं आभासी प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए कौन सा दर्पण प्रयुक्त होता है? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, सोच समझ के इसका राइट आंसर बताएं, जल्दबाजी ना करें, आराम से इसका राइट आंसर बताएं। अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण, इनमें से कोई नहीं। तो इसका होगा ए ऑप्शन is right, अवतल दर्पण। जिनका अवतल दर्पण है वो राइट है। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा अच्छा विद्युत चालक है? तो जल्दी से इसका राइट आंसर आपको बताना है। कौन सा अच्छा विद्युत चालक है? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका होगा ग्रेफाइट। कौन सा अच्छा विद्युत चालक है? ग्रेफाइट। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपके कमीशन में साइंस के। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकचो इसकी एक रोगात्मक स्थिति है। लोकचो, लोकजो इसकी एक रोगात्मक स्थिति है। तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताना है। तो रोग से जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं साइंस के, उसे आप अच्छे से पढ़ लें। एक या दो क्वेश्चन यहाँ से आपके जरूर बनेंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखें और आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए अपनी तैयारी अच्छे से करिए। तो इसका होगा डी ऑप्शन टिटनेस, लोकजो, ये भी आप याद रखें, लोकजो। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी अथॉरिटी प्राधिकार केंद्रीय करों में राज्य का हिस्सा निर्धारित करती है?
तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, कौन सी अथॉरिटी प्राधिकार केंद्रीय करों में राज्य का हिस्सा निर्धारित करती है? तो इसका होगा वित्त आयोग। तो मुझे आप ये बताइए कि जो वित्त आयोग है ये कौन से आर्टिकल में है। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपको 10 क्वेश्चन डेली चाहिए मॉर्निंग में अगर आप क्लास चाहते हैं तो मुझे आप कमेंट में अपने सुझाव जरूर दीजिए। जैसे 300 क्वेश्चन का टारगेट पूरा होगा तो आपको ऑनलाइन टेस्ट साथ में दी जाएगा और साथ में आपको मॉक टेस्ट भी दिया जाएगा। और फिर जैसे आपके टीजीटी कमीशन खत्म होते हैं तो आगे आपके क्लर्क के एग्ज़ाम होंगे, ऑडिटर के एग्ज़ाम होंगे, तो उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल हैं वो क्वेश्चन। तो हम एक टारगेट रखेंगे उसके बाद 1000 क्वेश्चन का एच बी जी के। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।